नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका Richter scale होता है, एक आपका मर्केली स्केल होता है, दोनों के बारे में आपने सुना होगा, लेकिन दोनों का काम अलग अलग होता है। जो रिएक्ट, हालांकि दोनों का संबंध भूकंप से ही है, दोनों भूकंप को ही मापते हैं, लेकिन एक का भूकंप का मापने का एंगल अलग है, दूसरे का अलग है। जो आपका रिएक्टर जो स्केल होता है, ये भूकंप की तीव्रता को मापता है कि भूकंप की तीव्रता को मापेगा कि भी भूकंप का कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, इम्पैक्ट कितना पड़ा है। तेज तीव्रता से आएगा, मैग्नीट्यूड उसका मतलब कि ज़्यादा होगा तो भाई वो ज़्यादा प्रभाव डालेगा, ज़्यादा खतरनाक होगा, कम का होगा तो कम डालेगा। दूसरा हमारा मर्केली स्केल, तो ये क्या मापता है? तो ये बच्चा भूकंप के मैग्नीट्यूड को मापता है, परिमाण को मापता है। इसका मतलब क्या होता है कि जब वो भूकंप आता है तो उसके कारण कितनी एनर्जी रिलीज होती है, कितनी ऊर्जा रिलीज होती है, उस चीज़ को मापता मर्केली स्केल। हालांकि ज़्यादा जो उपयोगी है वो आपका Richter scale ही है। मर्केली मर्केली जो स्केल है वो आपका एक नॉर्मल ही है, साधारण ही है। और जो आपका रिएक्टर जो स्केल होता है, इसमें आपका नंबरिंग जो होती है वो जीरो से लेकर आपका नौ नंबर तक होता है, जीरो से लेकर नौ नंबर तक होता है, जबकि जो आपका मर्केली जो स्केल होता है उसमें बारह नंबर तक होता है, राइट। तो यही आपका मुख्य अंतर था। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.